दोस्तों, कोविड 19 से अभी तक पूरा विश्व उभरा भी नहीं है। एक और खतरनाक flesh-eating bacteria outbreak Japan में हुआ है, जिसका मोर्टेलिटी रेट 30% तक बताया जा रहा है। इसी के बारे में हम बात करेंगे, क्या है ये जो बीमारी है और किस तरह से होती है, इसके प्रिवेंटिव मेजर्स क्या हैं, सिम्टम्स क्या हैं। ना यहाँ पर सिम्टम्स जानना इसलिए आवश्यक है क्योंकि सिम्टम्स के साथ ही इमीडिएटली इसको ट्रीट करना ज़रूरी है, अदरवाइज 48 घंटे के अंदर अंदर यानी 2 दिनों के अंदर अंदर it can kill the person. तो काफ़ी डेंजरस ये इन्फेक्शन है जो कि बढ़ रहा है फिलहाल। नमस्कार दोस्तों, पाथफाइंडर पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम निधि है। इसी के बारे में आइए जानते हैं डिटेल में। तो एक रेयर बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो कि काफ़ी हाई फर्टिलिटी रेट के साथ है, ये पूरे Japan में तेजी से स्प्रेड हो रहा है। It is the Streptococcal toxin shock syndrome यानी STSS, जिसको commonly flesh-eating bacterial disease के नाम से भी जाना जाता है। इसमें एक शार्प स्पाइक देखने को मिला है जब से Japan ने कोरोना वायरस ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस को हटाया है उसके बाद से। ना यहाँ मैं आपको बता दूं कि अराउंड 1000 केसेस जो हैं इस डेडली इन्फेक्शन के वो देखे गए हैं अक्रॉस Japan, जिससे कहीं ना कहीं जो हेल्थ ऑफिशियल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा चिंतित भी हैं और इसीलिए काफ़ी इसके बारे में न्यूज़ में बात भी हो रही है। ये जो disease है it is causing severe illness और इसके फेटल आउटकम्स हैं। मैंने आपको बताया फर्टिलिटी रेट 30% तक है इसका, और ये बहुत छोटे समय में मनुष्य को मार सकता है। 48 घंटे के अंदर अंदर ये व्यक्ति को मार सकता है, मारने की क्षमता रखता है। तो काफ़ी डेंजरस ये disease है। Now STSS cases जैसे बढ़े हैं और ये बढ़कर जून सेकेंड तक ही 977 पहुंच गए हैं, जिसकी वजह से थोड़ी चिंता हुई है क्योंकि ये जो आंकड़ा है ये ऑलरेडी पिछले साल के जो टोटल 941 केसेस थे उसको क्रॉस कर गया है। 941 केसेस पिछले पूरे साल में थे और जून तक 977 केसेस इस बीमारी के आ चुके हैं according to the National Institute of Infectious Diseases. So यहाँ Tokyo women's medical university के प्रोफेसर हैं केन किकुची, उन्होंने बताया कि भाई बहुत रैपिडली ये प्रोग्रेस होता है ये बीमारी और इनिशियल सिम्टम्स नोटिस करने के 48 घंटे के अंदर ही the patient can die, as I was telling you. अब एक्चुअली ये होता क्या है STSS? STSS और Streptococcal toxic shock syndrome, ये एक सिवियर इलनेस है जो कि कॉज की जाती है by infection with group A Streptococcus bacteria. Now इसको कैरेक्टराइज किया जाता है as rapid onset of shock and multiple organ failure. मतलब एक शॉक से शुरू होता है और फिर मल्टीपल organ failure इससे हो जाता है जो कि लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है अगर इसको सही तरीके से इमीडिएटली ट्रीट ना किया जाए। अगर हम अर्ली साइंस और सिम्टम्स की बात करें STSS के, तो it is fever, dizziness, confusion और एक flat red rash over large area of your body.
इनिशियल सिम्टम्स अगर हम देखें तो fever, चिल्स, मसल एक और नोजिया है, लेकिन जैसे जैसे डिजीज प्रोग्रेस करता है थोड़े और सिवियर सिम्टम्स नजर आने लगते हैं, जैसे लो ब्लड प्रेशर हो जाएगा, इसके अलावा हार्ट रेट एकदम रैपिड हो जाएगा and then eventually organ failure हो सकता है। अगर हम इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो it involves high dose IV antibiotics, मतलब इंट्रावीनस एंटीबायोटिक्स दी जा सकती है, और supportive care. These are the treatments इस बीमारी के। ना क्योंकि भाई एंटीबायोटिक्स हैं और इसको इमीडिएटली पकड़ना होता है तो, और 48 घंटे में फेटलिटी है इसकी कि 48 घंटे के अंदर व्यक्ति मर सकता है, तो प्रिवेंटिव मेजर्स को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। Prevention is better than cure, we all know. तो यहाँ पर प्रिवेंटिव मेजर्स दिए गए हैं जिसमें कि कहा गया है कि good hygiene practice very very important. इसी के अलावा जैसे ही पता लगे, आइडेंटिफाई करें आप सिम्टम्स, तो प्रॉम्प्ट ट्रीटमेंट होना चाहिए इस इन्फेक्शन का, और साथ ही क्लोज मॉनिटरिंग होनी चाहिए वुंड्स और स्किन इन्फेक्शंस की भी इन दिस पर्टिकुलर केस। यहाँ public health education on symptoms and risk associated with group A streptococcus infection, ये बहुत क्रूशल है ताकि इसको डिटेक्ट किया जा सके अर्ली और इसको ट्रीट किया जा सके। मतलब जब तक लोगों को पता ही नहीं होगा, लोगों के पास जानकारी नहीं होगी तो उन्हें समझ में ही नहीं आएगा, क्योंकि सिम्टम्स अगर आप देखें नॉर्मल fever, नोजिया तो नॉर्मल सिम्टम्स भी हो सकते हैं, तो इसको आइडेंटिफाई कैसे किया जाए, तो इसके लिए एक you know public health education बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस पूरी बीमारी को कंट्रोल करने के लिए, इसको प्रिवेंट करने के लिए। सबसे ज़्यादा खतरा किसको है, हु इज़ एट रिस्क? तो डॉक्टर्स ने कहा है कि जो, क्योंकि ग्लोबल ट्रैवलिंग जो है वो बढ़ गई है अब कोविड, पोस्ट कोविड रिस्ट्रिक्शंस हटने के बाद, ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस हटने के बाद से, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हमें अपनी पर्सनल हाइजीन को मेंटेन करना है। अच्छी पर्सनल हाइजीन होनी चाहिए, अपने हाथ धोएं, यू नो बाहर से आकर just wash your hands properly, अगर आप फेस मास्क लगा सकते हैं तो प्लीज़ यूज़ दैट। इस तरह की चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए। इसके अलावा अगर सडन fever हो रहा है और पेन है, इसको सीरियसली लिया जाना चाहिए, इसको बिल्कुल इग्नोर नहीं किया जाना चाहिए। पीपल ओवर 50, जो 50 साल से ऊपर की आयु के हैं, वो ज़्यादा प्रोन है इस disease के। और जिस तेज़ी से इन्फेक्शन बढ़ रहा है, ये कहा जा रहा है कि जो नंबर ऑफ केसेस हैं Japan में वो 2500 पहुंच सकते हैं इस साल, जिसमें हम जानते हैं कि जो mortality रेट है वो 30% का है। 30% तक की mortality रेट के साथ ये बीमारी है। नाउ इसके अलावा जो यूएस सीडीएस है उसके अकॉर्डिंग जिन लोगों के ओपन वूंड्स हैं, अगर आपको चोट लगी है, ओपन वूंड्स हैं, तो उनको जो रिस्क है और STSS वो ज़्यादा है, वो ज़्यादा जल्दी ये बीमारी कैच कर सकते हैं। जिसमें, जिसमें क्या क्या कैसे लोग हो सकते हैं, मतलब चोट लगी है तो वो तो है ही, बल्कि कोई ऐसे लोग जिनकी सर्जरी हुई है या कोई वायरल इन्फेक्शन हुआ है जिससे कुछ इट कॉजेज ओपन सोर्स।
These are the people who are prone. However, experts ने ये कहा है कि उन्हें नहीं पता है, अभी तक कोई जानकारी नहीं है इस बारे में कि ये बैक्टीरिया ह्यूमन बॉडी में एंटर कैसे करता है। For nearly half of the people who get STSS. आधे लोगों के बारे में पता ही नहीं कि इस बैक्टीरिया ने एंटर कैसे किया है बॉडी, मतलब ये भी जानकारी फिलहाल नहीं है। अब ऐसा नहीं कि Japan में ही अकेले ये आज तक इस तरह से आउटब्रेक हुआ है, इससे पहले भी कुछ और देशों में इस तरह के आउटब्रेक देखने को मिले हैं। लेट 2022 में स्पेसिफिकली जब जो कोविड रिस्ट्रिक्शंस थी उनको हटाया गया था तो इस बीमारी के केसेस बढ़ते हुए दिखे हैं। They are, they have been a rise in the cases, जो कहीं ना कहीं डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग रिस्ट्रिक्शन को हटाने से कोरिलेटेड हैं। तो 2022 में एटलीस्ट 5 यूरोपियन देशों ने रिपोर्ट किया था एक increase in invasive group A streptococcus iGAS disease cases to the World Health Organization. बताया था कि भाई इस तरह के केसेस बढ़ रहे हैं। तो, अ, नॉट ओनली Japan बल्कि बाकी यूरोपियन देशों में भी ऐसी बीमारी देखी गई हैं। तो अब पता नहीं है फ्लेश ईटिंग डिजीज़ क्या है, कहाँ से आया है, बहुत ज़्यादा इसके बारे में भी जानकारी नहीं है, but yes the cases are increasing. तो अगर कोई ट्रैवल कर रहा है तो please be very very careful अगर आप फ्रीक्वेंटली ट्रैवल कर रहे हैं, and please take care of yourself guys. So before you wind up, Unacademy learner shine in UPSC CSE 2023 once again, जहाँ पर 315 ज़्यादा लर्नर्स ने क्वालिफाई किया है जो किसी ना किसी रूप में Unacademy प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए थे। आप भी इनमें से एक हो सकते हैं with the help of Unacademy IAS Advantage, जहाँ पर आपको dedicated CSAT essay writing classes मिलती हैं, कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज मिलता है जीएस का, 360 डिग्री current अफेयर कवरेज मिल रहा है आपको मंथली मैगजीन के साथ, रेगुलर इंटरेक्शन है आपका एजुकेटर्स के साथ। यहाँ पर 40 से ज़्यादा सेक्शनल और फुल लेंथ टेस्ट आपको मिल रहे हैं प्रीलिम्स और मेंस के, along with one on one mentorship and doubt solving. आप इस सब कोर्सेज में या इसका बेनिफिट कैसे ले सकते हैं हमारे Offline Batches से जुड़कर, जो कि हमारे सेंटर्स दिल्ली में मुखर्जी नगर और करोल बाग में अवेलेबल हैं, जहां पर आप तैयारी कर सकते हैं U P P S, UPSC, CSE की अपने इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ। These are the starting dates for the batches. इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं ज़्यादा जानकारी के लिए, या सेंटर विजिट भी कर सकते हैं। किसी भी और एडिशनल इन्फॉर्मेशन के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा यूपी में भी हमारा एक सेंटर है सिविल लाइंस प्रयागराज में, जहां पर Offline Classes हमारी चल रही हैं UPSC, CSE और यूपीपीसीएस के लिए भी इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा हिंदी और इंग्लिश मीडियम में। You can go enroll in these batches also अगर आप दिल्ली यूपी में हैं, प्रयागराज के आसपास हैं। इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं किसी भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन के लिए। So that will be all from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel, and also hit the bell icon so that you get notifications about our latest updates. Thank you so much. God bless. Take care. Bye-bye.